दोस्तों, हमारा दूसरा क्लच कंप्लीट हो चुका है। दूसरी बार हमारे यहाँ लव बर्ड बच्चे निकाल चुके हैं और बच्चे निकल के मटकी में पल गए हैं पूरी तरह से और उसके बाद मटकी से बाहर निकल चुके हैं और काफ़ी बच्चे मटकी में से निकल के कॉलोनी में घूम रहे हैं, इसलिए कॉलोनी आपको काफ़ी भरी भरी लग रही होगी दोस्तों। तो हुआ हमारा दूसरा क्लच कंप्लीट। दूसरी बार लव बर्ड ने बच्चे निकाले, अब तीसरे क्लच की हमें तैयारी कैसे करना है और हमें लेना है अब तीसरी ब्रीड। तो मैं थोड़ा सा, मैंने बताया था मेरे हिसाब से मैं थोड़ा सा लेट हो गया था, इससे पहले ही मैं मटकियाँ लगा देता था, लेकिन इस बार थोड़ा सा लेट मटकियाँ लगाई थी मैंने, यानी जून के लास्ट में मटकियाँ लगा देता था, लेकिन इस बार काफ़ी देर में मटकियाँ लगाई थी क्योंकि ये घर शिफ्ट किया था दोस्तों। तो मेरा कहने का ये मतलब है कि चौदह फरवरी है और अब हम ब्रीड लेंगे तो अभी तो अंडे आए नहीं हैं, आपने देखा कि बच्चे निकल चुके हैं दूसरे क्लच के मटकी से बाहर, अब अंडे आने वाले हैं तो पंद्रह दिन तो अंडे आने में लग जाएंगे और फिर चालीस पचास दिन बच्चे बाहर निकलने में लग जाएंगे। तो हम ऐसा माने कि चौदह अप्रैल को दो महीने हो जाएंगे आज के बाद से। दोस्तों दो महीने में बच्चे बाहर निकल जाएंगे, जो तीसरे क्लच के बच्चे होंगे आने वाले क्लच के। और हो सकता है कि कुछ बच्चे उसमें रह जाएं, तो दो तीन चार मटकियां अगर रह गई तो कोई बात नहीं है, लेकिन फिर हम अप्रैल में जैसे ही बच्चे, जिन जिन मटकियों के बच्चे निकलते जाएंगे, हम उन मटकियों की को खोलते जाएंगे दोस्तों, उन मटकियों को खोलते जाएंगे, यानी कि मटकियों को कॉलोनी से निकाल के बाहर कर देंगे और रेस्ट लेंगे। रेस्ट लव बर्ड को देना बहुत ज़रूरी है क्योंकि ये तीन ब्रीड कर चुके हैं खूब अच्छी तरह से, कामयाब ब्रीड, तीन नहीं मतलब उस टाइम तक तीन कर चुके होंगे, अभी दो कर चुके हैं आपके सामने, खूब अच्छी कामयाब ब्रीड रही हर साल की तरह, आपने देखा माशाल्लाह। तो जब तीन ब्रीड कर चुके होंगे दोस्तों तो फिर हम इन्हें रेस्ट दे देंगे। रेस्ट देना बहुत ज़रूरी है गर्मी में, क्योंकि हम लोग भी थोड़े से टेंशन फ्री हो जाते हैं, नहीं तो फिर बच्चे भी होते हैं और फिर गर्मी में हम संभलवाना उनको पलवाना बहुत ही मुश्किल काम है दोस्तों। बच्चे मरते हैं और लव बर्ड भी मर जाते हैं गर्मी में, उन्हें खिला खिला के मटकी के अंदर मादाएँ मर जाती हैं। तो वो काम तो हमें करना ही नहीं है, कभी भी भूल कर भी नहीं करना है कि गर्मी में हमें ब्रीड लेना है इनसे, ये काम नहीं करना है, गर्मी में ब्रीड बिल्कुल भी नहीं लेना है। तो इसलिए मैं कोशिश करूँगा कि पंद्रह अप्रैल तक मेरी कॉलोनी खाली हो जाए, और एक आध दो मटकी रह जाती हैं तो उससे कुछ नहीं होता, उनको तो हम कहीं ना कहीं किसी ना किसी तरह से संभाल लेंगे, पंखा लगा देंगे उसके पास, एक दो मटकियों के पास करीब कर देंगे पंखा। तो दोस्तों इस तरह से कॉलोनी खाली कर देना है हमें। धीरे धीरे मटकियाँ उतारी जाती हैं। हर साल आप देखते होंगे कि मैं मटकी उतारने की शुरुआत मार्च से ही कर देता था और फिर अप्रैल तक तो मेरी मटकियाँ उतर ही जाती थीं। और अब की बार थोड़ा सा देर हो सकता है, थोड़ी सी देर लगेगी, और लग भी जाए तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता।
क्योंकि अब कुछ सालों से बारिश लेट होने लगी है तो जून के लास्ट में अब बारिश शुरू होती है। पहले यहाँ पंद्रह जून के आसपास हो जाया करती थी। तो अगर हम इधर लेट हो जाएँगे तो उधर लेट मटकियाँ लगा देंगे, यानी जुलाई, फ़र्स्ट जुलाई में भी लगा सकते हैं हम, जुलाई के पहले हफ़्ते में भी तो ऐसी कोई बात नहीं है। और दोस्तों हमारे यहाँ पंद्रह अप्रैल से लेके पंद्रह जून तक जो सबसे ज़्यादा गर्मी पड़ती है, सबसे ज़्यादा वो पड़ती है जो मैंने बताया आपको, पंद्रह अप्रैल से लेके और पंद्रह जून तक। तो इन दो महीनों में बिल्कुल ब्रीड आपकी कॉलोनी में नहीं होना चाहिए। तो इस तरह से दोस्तों ये है प्लानिंग गर्मी की जो मैंने आपको बता दी। और अब हम चलेंगे कॉलोनी के अंदर, मैं कुछ मटकियों को भी बताऊंगा आपको कि किस तरह से किस मटकी को क्या-क्या करना है और कैसे क्या करना है। अब हमें क्योंकि मौका मिल गया है और लव बर्ड के पट्टे बाहर हो चुके हैं और सेल्फ नहीं हुए होंगे अभी पूरी तरह से, यानी कि कुछ सेल्फ हो गए होंगे, कुछ नहीं हो, हुए होंगे। तो इनको मैं पूरे जितने भी पट्टे हैं इनको एक महीने के बाद ही पकड़ूंगा दोस्तों, उससे पहले मैं पकड़ के इन्हें अलग नहीं करूंगा, फिर अलग कर दूंगा, फिर जिसको ले जाना होगा ले जाएगा। तो ये हमारा काम इसी तरह से चलता रहता है, मैं निकालता रहता हूँ बाहर, ले जाने वाले ले जाते रहते हैं। तो देख रहे हैं दोस्तों आप, अब हम चलते हैं अंदर। अब कॉलोनी के अंदर चल के मैं आपको कुछ और चीज़ें बताऊंगा। और ये है दोस्तों मेरा सॉफ्ट फूड जो मैं हमेशा आपको बताता रहता हूँ कि ये नौ दस तरह के दाने हैं, बल्कि दस ग्यारह तरह के दाने हैं और भिगा के हम देते हैं, चौबीस घंटे भिगा देते हैं। आज दे दिया हमने, और आज जैसे मान लीजिए हमने बारह बजे रखा दिन में, तो कल का जो आने वाले कल का है वो भी अभी भिगा देंगे, अभी भिगा देंगे हम। तो इस तरह से आपको जिस टाइम देना है उसी टाइम अगले दिन का ही भिगा दीजिए। और ये लव बर्ड की जान होता है ये जो सॉफ्ट फूड मैंने आपको बताया, बहुत ही ज़रूरी है। आप हर मौसम में दीजिए, चाहे ब्रीड हो या ना हो। जबकि बल्कि ब्रीड होती है तो फिर एक आध चीज़ और हम बढ़ा देते हैं। जैसे मैंने बताया था आपको कि मैं एग देता हूँ, बॉयल एग, तो वो अलग से देता हूँ इसके अलावा। अब दोस्तों आप देख रहे हैं अंदर आ गए हम कॉलोनी के अंदर, और अब येलो कॉलोनी पूरी तरह से <laughs> दिखने लगी है। अब तो हरे तो देखिए दो चार ही दिख रहा है, क्योंकि पट्टे जो निकले हैं अभी आपने देखा लास्ट में, तो आपने गौर करा होगा दोस्तों कि येलो बच्चे काफ़ी निकले हैं। येलो में गोल्डन फिशर मेरे यहाँ बहुत ज़्यादा हैं और कुछ रेड आई भी निकल आते हैं दो चार, तो इस तरह से काम चलता रहता है। और ग्रीन फिशर भी निकल रहे हैं, ग्रीन फिशर भी निकल रहे हैं, ऐसा नहीं है कि ग्रीन फिशर हमने बिल्कुल ख़त्म कर दिए हैं। तो इस तरह से ये देखिए आप यहाँ तक बैठे हुए हैं लव बर्ड, और अब जैसे ही ये बच्चे सेल्फ हो जाएंगे तो मैं इन्हें अलग कर दूंगा। दोस्तों मटकी की बात करें तो मटकी में हमें क्या चेंज करना है, एक तो ऊपर से हमें मटकियों की सफाई करना है और दूसरा ये अंदर से। अंदर से आप देख रहे हैं ये मटकी की जो नेस्टिंग थी उसका तो नामो निशान मिट चुका है, बल्कि ये इसके अंदर कचरा जैसा ज़्यादा भरा हुआ दिख रहा है आपको, ठोस टाइप का। हालांकि अगर मैं नेस्टिंग नहीं भी करूँगा इस बार तब भी चल जाएगा, क्योंकि ये बोरा जो आप देख रहे हैं ना, ये देखिए दोस्तों, ये अलग अलग मटकियाँ बता रहा हूँ मैं आपको। ये बोरा जो सन होता है, सन सुतली, सुतली का जो बोरा होता है, गेहूं भर के आते हैं जिसमें, तो ये वो सन लाला के सुतली का वो रख लेते हैं। और ये देखिए आप, बोरे को काट काट के और ये जमा कर लेते हैं, तो काफ़ी अच्छा नरम मुलायम सा बन जाता है। तो दोस्तों करना क्या है हमें कि नेस्टिंग अब फिर से कर देना है। अब नेस्टिंग हम फिर से करेंगे क्योंकि एक क्लच हो गया मैंने नेस्टिंग नहीं करी, फिर दूसरा क्लच हो गया जब भी मैंने मटकी में नेस्टिंग नहीं करी, और जबकि एक क्लच के बाद कर देना चाहिए। तो इस बार तो मुझे करना ही है और वीडियो भी बनाऊंगा नेस्टिंग का। अब इसमें एक बच्चा है और ये देखिए आप, अब मैंने इसे पकड़ के आपको दिखाया और एक चीज़ और दिखाने वाला हूँ। ये देखिए रिंग दिख रहा होगा इसके, आपको हरा रिंग डला हुआ है, तो मैंने अभी से ही डाल दिया इसके, क्योंकि मैंने सोचा एक बच्चा भूल भाल जाऊंगा तो फिर ये निकल के भाग जाएगा। और रिंग हम इसलिए डालते हैं दोस्तों कि पहचान सकें, आ, बच्चों को पहचान सकें, नहीं तो बड़े में और छोटे में कोई फ़र्क नज़र नहीं आता। और ये कुछ दिन अगर हम लेट हो गए, अब चौंतीस नंबर आपको दिख रहा होगा, थर्टी फोर नंबर है इसका, और इधर दिख रहा होगा आपको 2023 लिखा हुआ है, जनवरी 2023। मैं उल्टा घुमा रहा हूँ। और इधर उससे ये देखिए जनवरी का जन लिख दिया हमने, और बी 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 लिख दिया, budgies bird and beauty. तो ये कुछ भी लिख देते हैं हम, कभी मेरा नाम लिख देता हूँ गुलरेज़, कभी उस्मानी लिख देता हूँ, और कभी ये budgies bird and beauty. तो लिखने का ऐसा है दोस्तों, क्योंकि अलग अलग हमें पहचान करना होती है, हर कलच में अलग तरह के रिंग बनवाना होते हैं हमें, इसीलिए कलर भी चेंज कर देता हूँ। जैसे उस बार अगर हरे बनवाए थे तो इस बार येलो पीले कलर के रिंग बनवा लूँगा। और एक बच्चा इसमें भी है दोस्तों, तो इस तरह के भी हैं अभी बच्चे एक दो। और इनकी साइज़ की कोई मटकी नहीं थी तो नहीं तो मैं एक बच्चे को छोड़ता नहीं, उधर रख देता। जैसे किसी मटकी में दो बच्चे होते तो उधर तीन कर देता, बाकी ज़्यादातर बच्चे उसी साइज़ के थे। और देखिए कितना मुलायम, मैंने कहा था ना आपसे, ये बोरा जो होता है गेहूं का, उसे काट के ये लाते हैं और इसमें रखते हैं, तो इनके लिए बड़ा ही अच्छा होता है, बहुत मुलायम, यानी कि जो हम नेस्टिंग देते हैं वो भी नहीं होती इतनी। और देखिए ये बोरे का टुकड़ा मैंने, क्योंकि सर्दी थी और सर्दी की वजह से, अभी भी है सर्दी, तो सर्दी की वजह से बोरा हमने यहाँ रखा था और इधर उधर भी हम कभी ढांक देते हैं बोरा, तो देखिए चीथड़े उड़ा दिए बोरे के इन्होंने, तो ये खुद ही ले जाके मटकियों में रख लेते हैं दोस्तों। और लव बर्ड के बच्चे भी बहुत समझदार होते हैं और लव बर्ड भी बहुत ज़्यादा समझदार होते हैं। मैंने ये अभी तक अंदाज़ किया है। देखिए बच्चे बोरे पे ही बैठे हुए हैं क्योंकि सर्दी का टाइम है और रात में भी ये यहीं बैठते हैं, इसलिए इनकी आदत है दिन में भी ये यहीं बैठे हुए हैं। और कुछ बच्चे वक्त से पहले भी इसलिए बाहर निकल गए दोस्तों क्योंकि रिंग में थोड़ा सा लेट मंगा पाया था तो ये काफ़ी बड़े बड़े हो गए थे। जब मैं रिंग डालने लगा तो ये एक के में रिंग डालता था तो, तो तीन बाहर निकल के भाग जाते थे। तो इस तरह से होता था। तो इसलिए इनको एक बार जब बाहर की हवा लग जाती है फिर आप इनको कितना ही अंदर छोड़ो फिर ये बाहर निकल आते हैं। तो ऐसा है। तो कोई बात नहीं है, वो तो सब उड़ना सीख जाते हैं दो चार दिन में। तो मिलते हैं दोस्तों एक अगले वीडियो में। उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। इजाज़त दीजिए।